Single tag और Paired Tag, क्या डिफरेंस होता है दोनों के बीच में? एक्चुअली HTML एक टैग बेस्ड लैंग्वेज है। टैग्स का यूज़ किया जाता है HTML में वेब ब्राउज़र पे कंटेंट को डिस्प्ले करने के लिए। यानी कि वेब ब्राउज़र पे जो भी हमारा कंटेंट डिस्प्ले होगा उसको किस तरह से डिस्प्ले करना है, इसके लिए हमारे HTML में टैग रिस्पॉन्सिबल होंगे। टैग होते हैं हमारे दो तरीके के, एक Paired Tag और एक Single Tag. Paired Tag का मतलब क्या है कि जिसके अंदर ओपनिंग और क्लोजिंग टैग होगा वो Paired Tag कहलाएगा, और Single Tag का मतलब ये होगा कि इसमें केवल एक सिंगल ही टैग हुआ, ओपनिंग और क्लोजिंग का वहाँ पर कॉन्सेप्ट नहीं होता है। तो दो तरह के टैग होते हैं, लेकिन प्रॉब्लम ये आती है कि हम किस तरीके से पहचानेंगे कि कौन सा टैग Paired Tag होगा और कौन सा टैग Single Tag होगा, क्योंकि HTML के अंदर तो काफ़ी सारे टैग्स हैं और उनको याद रखना भी हमारे लिए पॉसिबल नहीं है। कभी कभी पॉसिबल नहीं हो पाता है कि हम सारे टैग्स को याद रख पाएँ कि वो Single Tag है और Paired Tag है। तो ये कन्फ्यूजन कैसे दूर किया जाए कि कौन सा टैग सिंगल होगा और कौन सा टैग paired होगा, क्योंकि अगर हम सारे टैग्स को याद नहीं भी कर पाएँ तो हम ये कैसे आइडेंटिफाई करेंगे कि अगर हम हमारे सामने कोई नया टैग आ जाए तो हम अपने कॉमन सेंस के द्वारा ये कैसे पहचानेंगे कि ये टैग Paired Tag होगा या Single Tag होगा। HTML के अंदर टैग्स को यूज़ करने के दौरान ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम स्टूडेंट्स के सामने आती है। तो हम इसी पॉइंट को डिस्कस करेंगे कि आप कैसे पहचानेंगे कि कौन सा टैग Single Tag होगा और कौन सा टैग Paired Tag होगा। कि एग्जांपल लेते हैं हम एक, ये हमने एक HTML का थोड़ा सा कोड लिखा हुआ है जिसमें सिंपल एक लाइन है, Rohan is a good boy, body tag का यूज़ किया गया है। अब यहाँ पर देखने वाली बात यह है, सबसे पहली बात तो ये एक समझ लीजिए कि HTML का जो कोड आप यहाँ पर करेंगे नोटपैड की फाइल में, इसको आप कितना भी अच्छे तरीके से फॉर्मेट कर लीजिए, इस बात का वेब ब्राउज़र पे जो आउटपुट आएगा उससे कोई मतलब नहीं है। यानी कि यहाँ पर ये मैंने Rohan is a good boy इसको काफ़ी एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह बार इसको मैंने लिखा हुआ है एक नेक्स्ट लाइन के तौर पर। तो ये इस तरीके से वेब ब्राउज़र पर डिस्प्ले नहीं होगा, क्योंकि हमारे HTML में क्या होता है कि जिस तरीके के हम टैग्स को लगाते हैं उन टैग के इफेक्ट के अनुसार स्क्रीन पर आउटपुट शो होता है। अब यहाँ पर टैग तो हमने कोई लगाया नहीं है, सिर्फ हमने एक बॉडी टैग का यूज़ किया है। काहे के लिए? ताकि वेब पेज के बॉडी पार्ट में हमारा कंटेंट डिस्प्ले हो जाए। अब कंटेंट क्या है? Rohan is a good boy और ये 12 लाइंस हैं, तो ये 12 लाइन डिस्प्ले होंगी। अब देखते हैं कि बाय डिफॉल्ट की डिस्प्ले कैसे होती है। तो इस प्रोग्राम को हमने यहाँ पे लिखा, इसको सेव किया डॉट HTML extension के साथ, और ये हमारे पास डेस्कटॉप पर कुछ यहाँ पर सेव हो गया P1 के नाम से। इसको ओपन करते हैं क्रोम में और देखिए ये हमारा आउटपुट रहा, Rohan is a good boy. 12 line थी और दो लाइन के अंदर हमारा आउटपुट आ गया। यानी कि आप नोटपैड में कोड किस तरीके से लिख रहे हैं, इसके लिखने से आपका आउटपुट डिसाइड नहीं होता है। पहली बात तो ये है, यानी कि आप नोटपैड में अपने कोड को कितना भी अच्छे से डिजाइन कर लीजिए, फॉर्मेट कर लीजिए, लेकिन वो आउटपुट आपका डिस्प्ले नहीं होगा स्क्रीन पर।
आउटपुट वैसे डिस्प्ले होगा जैसा कि वेब ब्राउज़र टैग को समझेगा। तो अब ये टैग जो हम इस्तेमाल करेंगे अपने आउटपुट को ठीक करने के लिए या अपने कंटेंट को वेब पेज पर अच्छे से डिस्प्ले करने के लिए, वो टैग की हेल्प से होंगे। और वो टैग सिंगल हुआ कि paired हुआ, ये कैसे पहचानेंगे और ये कैसे याद रखेंगे हम? तो हम अभी पीछे समझ चुके हैं कि लाइन ब्रेक और पैराग्राफ टैग दो तरह के टैग होते हैं जिनका काम हम करते हैं नेक्स्ट लाइन के लिए और पैराग्राफ चेंज करने के लिए। अब ये समझते हैं कि Single Tag Paired Tag को पहचाने कैसे। देखिए, जितने भी टैग्स होते हैं HTML के अंदर, उनका काम क्या होता है, कंटेंट जो वेब पेज पर डिस्प्ले करेगा हमारा वेब ब्राउज़र, वो कंटेंट के साथ इफेक्ट क्या यूज़ कर रहे हैं हम। एक्चुअली इफेक्ट का मतलब क्या हुआ कि कौन सी प्रॉपर्टी हम उसको दे रहे हैं या किस तरीके से हम उसको डिस्प्ले करना चाह रहे हैं। तो वो दो ही कंडीशन होंगी इसके साथ। पहली कंडीशन, या तो आप इफेक्ट को एग्जैक्ट किसी लोकेशन पर लगाना चाहते हैं या फिर इफेक्ट को किसी एक लोकेशन से दूसरी लोकेशन तक लगाना चाहते हैं। यानी कि आप किसी इफेक्ट को एक सिंगल पोजीशन में लगाना चाहते हैं या एक रेंज के अंदर लगाना चाहते हैं। अब हम बात, बात को समझते हैं कैसे। मान के चलिए कि ये वाली लाइन मैं यहाँ से कट करके यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ और प्रोग्राम मैंने सेव कर दिया। आउटपुट मेरा सेम रहेगा, रिफ्रेश करके आउटपुट सेम है हमारा। अब मैं ये चाहता हूं कि यहां से फर्स्ट लाइन के बाद जो सेकंड लाइन आ रही है यहां से नेक्स्ट लाइन आ जाए। मुझे क्या चाहिए आउटपुट, केवल यहां से, यानी कि ये जो फर्स्ट लाइन है, फर्स्ट लाइन जहां खत्म हो रही है यहां पर, यहां से नेक्स्ट लाइन आ जाए। इफेक्ट मुझे किस जगह पर चाहिए, एग्जैक्ट इस लोकेशन पर चाहिए, एग्जैक्ट इस पॉइंट पर। ये एक पॉइंट है, इस एक पॉइंट पर मुझको इफेक्ट लगाना है। क्या इफेक्ट लगाना है, नेक्स्ट लाइन का। तो मैं कौन सा टैग यूज करूंगा, मैं यूज करूंगा लाइन ब्रेक टैग, और वो होता है बी आर टैग। ठीक है, हमने सेव कर दिया प्रोग्राम। अब देखते हैं इसका इफेक्ट क्या आएगा। लाइन चेंज हो गई। यहां पर एक समझने की बात क्या है कि मुझको जो इफेक्ट था लाइन ब्रेक वाला, ये मुझे एग्जैक्ट इसी लोकेशन पर चाहिए। लोकेशन क्या है, लोकेशन ये है कि जहां पर मेरी ये फर्स्ट लाइन एंड हो रही है उसके तुरंत बाद लाइन चेंज हो जाए। ऐसे ही मैं कहीं और भी चाह सकता हूं। मान लीजिए वन टू थ्री फोर और फाइव, ये फाइव नंबर की लाइन जहां पर खत्म हो रही है वहां से फिर लाइन चेंज हो जाए। तो मैंने फिर से बी आर टैग लगा दिया, सेव किया प्रोग्राम को, आउटपुट देखते हैं कैसे आएगा। फिर से लाइन चेंज हो गई पांच लाइनों के बाद, यानी कि यहां से।
यहाँ पर क्या समझा हमने? यहाँ हमने ये समझा कि अगर किसी एग्जैक्ट लोकेशन पर, एग्जैक्ट किसी पॉइंट पर हमको इफेक्ट लगाना है तो वहां पर हम Single Tag का यूज करेंगे। ठीक, अब बात आती है Paired Tag कौन सा होगा। Paired Tag का यूज ये होता है कि जब आप किसी एक लोकेशन से दूसरी लोकेशन तक किसी इफेक्ट को लगाना चाहते हैं तो वो कहलाएगा आपका Paired Tag. फॉर एग्जाम्पल, मैं ये चाहता हूं ये रोहन वाली लाइन, सेकंड लाइन यहाँ, फर्स्ट लाइन देखते हैं, फर्स्ट लाइन यहाँ से लेकर के यहाँ तक है, Rohan is a good boy. मैं ये चाहता हूं ये पहली लाइन जो है Rohan is a good boy, ये पूरी लाइन कहाँ से है, ये आर से स्टार्ट है और फुल स्टॉप पे जाकर खत्म हो रही है लाइन। तो आर से लेकर के और फुल स्टॉप तक का जितना भी कंटेंट है ये Rohan is a good boy, ये पूरी लाइन बोल्ड लेटर्स में डिस्प्ले हो वेब पेज पे। तो बोल्ड लेटर्स में डिस्प्ले करने के लिए हमारे पास कौन सा टैग होता है? बोल्ड लेटर्स में डिस्प्ले करने के लिए हमारे पास होता है HTML के अंदर bold tag, B tag. Text formatting, text style पर पढ़ा था हमने ये। तो अब इस टैग को इस्तेमाल करेंगे तो ठीक है, हम क्या करते हैं, Rohan is a good boy, इस पूरी लाइन को हम बोल्ड में कन्वर्ट करेंगे। अब देखिए यहाँ पर जो इफेक्ट हमारा आ रहा है वो हमारा इफेक्ट यहाँ आर से स्टार्ट होगा और फुल स्टॉप पे जाके खत्म होगा। एक रेंज आ गई, यानी कि यहाँ से स्टार्ट कीजिए आप और यहाँ से स्टार्ट करने के बाद यहाँ तक ये पूरी लाइन को आप बोल्ड में कन्वर्ट कीजिए। तो ठीक है, तो मैं यहाँ पर बोल्ड टैग लगा दूंगा, स्टार्टिंग कर दी। अब बोल्ड टैग का काम क्या हुआ? बोल्ड टैग का काम ये हुआ कि बी टैग के आगे जितना भी कंटेंट आ रहा है उसको बोल्ड में कन्वर्ट करना स्टार्ट कर दीजिए। तो ये कन्वर्ट करना स्टार्ट कर देगा, लेकिन ये कहाँ तक करेगा तो मुझे इसको बताना पड़ेगा कि तुम्हारी रेंज कहाँ तक है। तो मैं इसको क्या करूंगा, फुल स्टॉप के आगे इस बोल्ड टैग को क्लोज कर दूंगा। तो हमारा वेब ब्राउजर समझ जाएगा कि रोहन से स्टार्ट हुआ है और बॉय पे आके खत्म हुआ है ये बोल्ड टैग, यानी कि इतने बीच में इस बोल्ड टैग का काम होगा। तो मैंने प्रोग्राम को सेव किया। अब वेब पेज को रिफ्रेश करते हैं, देखते हैं Rohan is a good boy, यानी कि ये एक लाइन हमारी बोल्ड में कन्वर्ट हो गई। इस तरीके से हम समझते हैं कि Single Tag का यूज क्या हुआ और Paired Tag का यूज क्या हुआ। तो अब HTML में जितने भी प्रोग्राम्स आप बनाएं वहां पर बहुत सारे टैग्स आएंगे, उन टैग का कुछ ना कुछ काम होगा। कहीं टेबल टैग होगा, कहीं इमेज टैग होगा, कहीं एस आर सी एट्रीब्यूट उसका होगा, कहीं फॉर्म टैग होगा और काफ़ी सारे टैग्स भी होंगे। कहीं, अ, लाइन को यूज़ करने के लिए होगा, कहीं पर लिस्ट के आइटम्स शो करने के लिए होगा। तो उनको आपको सिर्फ इसी कॉन्सेप्ट से समझना होगा कि उस टैग का जो इस्तेमाल है, उस टैग का जो काम है, वो काम क्या है? किसी एक पर्टिकुलर लोकेशन पे काम कर रहा है वो टैग या एक रेंज के अंदर काम कर रहा है, यानी कि एक जगह से दूसरी जगह तक वो काम कर रहा है। तो अगर एक रेंज में काम कर रहा है, यानी कि यहाँ से लेके यहाँ तक वाली कंडीशन है, तो Paired Tag हो जाएगा, और केवल यहीं पे यानी कि एग्जैक्ट इसी लोकेशन पे काम करूँ तो वो Single Tag होगा। केवल यही एक डिफरेंस है और इसी बात से आप पहचान सकते हैं कि Single Tag है या Paired Tag है। और टैग हमारे HTML नहीं, जितने वेब प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस आती हैं, जितनी वेब प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस हैं, उन सब के अंदर टैग का यूज़ होता है और उन सब के अंदर सिंगल और paired दोनों तरह के टैग होते हैं और उन सब के अंदर इन दोनों तरह के टैग को पहचानने का केवल एक यही तरीका है, इसके अलावा कोई तरीका नहीं है कि आप पहचान पाएँ कौन सा टैग कैसे होगा। क्योंकि अगर आप टैग को रटने की कोशिश करेंगे तो आप रट नहीं पाएंगे। बहुत सारे टैग हैं, हर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के अंदर नंबर ऑफ टैग्स अवेलेबल हैं, आप कितने रटेंगे कितने याद करेंगे। तो उससे बेहतर है कि आप अगर कॉन्सेप्ट को समझें कि Single Tag का यूज़ क्या होता है, Paired Tag का यूज़ कहाँ पर होता है, तब आपको टैग पढ़ने में और याद रखने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और फिर आपको याद रखने की ज़रूरत भी नहीं है। क्योंकि टैग का काम क्या है, आपने देखा कि लाइन ब्रेक टैग का काम होता है लाइन को ब्रेक करना, तो इसका मतलब लाइन तो हम केवल एक ही बार ब्रेक करेंगे, एक ही जगह पर ब्रेक करेंगे, तो जिस जगह पर ब्रेक करेंगे लाइन ब्रेक लगा देंगे, तो कोई दिक्कत नहीं, सिंगल होगा। लेकिन अगर बोल्ड टैग का काम क्या होता है, बोल्ड टैग का काम होता है टेक्स्ट को बोल्ड करना। तो भाई कितने टेक्स्ट को बोल्ड करना है, हमारे स्क्रीन पर तो 1000 लाइन लिखी हुई है, उन 1000 लाइन में से पर्टिकुलर किसी लाइन को बोल्ड करना है तो उस लाइन को सिलेक्ट करो और बोल्ड टैग के बीच में रख दो, स्टार्टिंग और एंडिंग टैग के बीच में रख दो वो लाइन, सिंपल, वो लाइन बोल्ड हो जाएगी। ये एक कॉन्सेप्ट था दोनों को समझने का।